आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले बुलेटिन के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज प्रदेश के लघु और मध्यम उद्यमियों के खाते में 400 करोड़ रुपए की अनुदान राशि अंतरित करेंगे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने मतदाता सूचियों में नए युवा मतदाताओं को जोड़े जाने पर जोर दिया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद की मंथन यात्रा आज से बावन जिलों के एक हजार विद्यार्थी शामिल होंगे। और विश्व महिला मुक्केबाजी में भारत के लिए निखत जरीन और लवलीना ने दो स्वर्ण पदक और हासिल किए। वहीं भोपाल में वर्ल्ड शूटिंग संपन्न, स्विफ्ट कौर समरा ने कांस्य पदक हासिल किया। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज प्रदेश के पंद्रह सौ सूक्ष्म लघु और दो हजार मध्यम उद्यमों के मामलों में सिंगल क्लिक के जरिए चार सौ करोड़ रुपए अनुदान राशि उद्यमियों के खाते में अंतरित करेंगे। मुख्यमंत्री निवास में सुबह साढ़े ग्यारह बजे आयोजित इस कार्यक्रम में एमएसएमई मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा भी शामिल होंगे। प्रदेश के औद्योगिक संगठनों के प्रतिनिधि और हितलाभ वाले उद्यमी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से शामिल होंगे। सचिव एमएसएमई पी नरहरि ने बताया कि कार्यक्रम का सीधा प्रसारण दूरदर्शन, क्षेत्रीय न्यूज़ चैनल और सोशल मीडिया के विभिन्न प्लेटफॉर्म पर भी किया जाएगा। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने कहा है कि प्रत्येक मतदान केन्द्र के बूथ लेवल अधिकारी अपने अपने मतदान केन्द्र का सर्वे कर मतदाता सूची की शुद्धता का कार्य पूर्ण करें। निर्वाचक नामावली को अधिक प्रभावी और बेहतर बनाने को लेकर भोपाल में कल एक दिवसीय कार्यशाला का शुभारंभ करते हुए उन्होंने कहा कि इसका विशेष ध्यान रखा जाए कि एक परिवार के सभी सदस्यों का नाम एक ही मतदान केन्द्र पर हो। दोहरी प्रविष्टि वाले मतदाताओं की विशेष रूप से जांच की जाए और मौके पर जाकर उनके आधार नंबर, समग्र आईडी नंबर प्राप्त किए जाएं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा कि एक अक्टूबर 2023 को 18 वर्ष की आयु पूर्ण करने वाले युवाओं का नाम मतदाता सूची में अनिवार्य रूप से जोड़ा जाए। ऐसे युवा जो एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर को 18 वर्ष की आयु पूर्ण करेंगे, वे मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के पात्र हैं। प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के आवेदन जमा करने का काम चल रहा है। इंदौर जिले में दो दिनों में अभी तक तेरह हजार तीन सौ तिरानवे महिलाओं ने अपने आवेदन जमा कर दिए हैं। बैतूल जिले में पहले दिन एक हजार तीन सौ चौंतीस आवेदन जमा किए गए। आवेदन जमा करवाने के लिए नगरीय क्षेत्र में शिविर भी लगाए गए हैं। मुरैना में लाडली बहना योजना के फॉर्म पांच स्थानों पर भरने के लिए अलग अलग दल गठित कर ड्यूटी लगाई गई है।
योजना के तहत ग्वालियर जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में भी रविवार को आवेदन पत्र भरने का काम किया गया। कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह ने मुरार के खुला संतर स्थित जोन कार्यालय नौ में पहुंचकर लाडली बहना योजना के अंतर्गत पंजीयन की कार्रवाई का अवलोकन किया और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। खंडवा सांसद ज्ञानेश्वर पाटिल ने कल बड़गांव गुर्जर में लाडली बहना योजना के तहत हितग्राहियों से चर्चा की। सीहोर जिले में भी शिविर लगाकर आवेदन भरवाए जा रहे हैं। आवेदन पत्र जमा करने की आखिरी तारीख तीस अप्रैल है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मध्यप्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद द्वारा आज मंथन यात्रा ऑनलाइन की जाएगी, जिसमें मध्यप्रदेश के बावन जिलों के आठवीं से लेकर बारहवीं कक्षा के चयनित लगभग एक हजार विद्यार्थी भाग लेंगे। यात्रा का समापन इकतीस मार्च को होगा। विद्यार्थियों को पुणे, हैदराबाद, दिल्ली, लखनऊ, देहरादून, मोहाली और भोपाल की राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं और वैज्ञानिक संस्थानों की गतिविधियों और उपलब्धियों को जानने, वैज्ञानिकों से संवाद और सवालों को पूछने का अवसर मिलेगा। गौरतलब है कि विज्ञान मंथन यात्रा की शुरुआत वर्ष 2007 में हुई थी, जिसका उद्देश्य प्रदेश के विद्यार्थियों में विज्ञान में रुचि पैदा करना और उन्हें करियर के रूप में विज्ञान विषयों को चुनने के लिए प्रोत्साहित करना है। अभी तक विज्ञान मंथन यात्रा में आठ हजार से अधिक विद्यार्थी शामिल हो चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण ओडीओपी एक्सपो 2023 के दूसरे दिन विषय विशेषज्ञों ने खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों की स्थापना और उत्पादों के विपणन पर जानकारी दी। एक्सपो में माली प्रशिक्षण के प्रमाण पत्र भी वितरित किए गए। एक्सपो में खाद्य प्रसंस्करण से संबंधित मशीनरी, सिंचाई यंत्र, ड्रोन टेक्नोलॉजी और खाद्य प्रसंस्कृत उत्पादों का प्रदर्शन भी किया गया। विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत ने कुल चार स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। कल 50 किलो लाइट फ्लाईवेट वर्ग के फाइनल में निकहत जरीन ने वियतनाम की ग्वेन थी टैम को पांच शून्य से हराकर देश को तीसरा स्वर्ण पदक दिलाया। निकहत छह बार की विश्व चैंपियन एमसी मैरीकॉम के बाद दो बार ये खिताब जीतने वाली भारतीय बन गई हैं। लवलीना ने 75 किलो मिडिल वेट वर्ग के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया की एनी कैटलीन पार्कर को हराकर प्रतियोगिता में भारत को चौथा स्वर्ण पदक दिलाया। वहीं स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत के सात्विक साईराज रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने पुरुषों का डबल्स खिताब जीत लिया है। इस वर्ष भारत का ये पहला खिताब है।
भोपाल में आईएसएसएफ वर्ल्ड कप के आखिरी दिन भारत की सिफ्त कौर समरा ने अपना पहला व्यक्तिगत विश्व कप पदक जीता। मेडिकल की छात्रा और मौजूदा राष्ट्रीय चैंपियन भारत की सिफ्त ने महिलाओं की 50 metre rifle three position three P में शीर्ष आठ रैंकिंग राउंड में चार सौ तीन दशमलव नौ स्कोर कर कांस्य पदक हासिल किया। चीन की झांग क्यूनग्यू ने स्वर्ण पदक और चेक गणराज्य की अनीता बारबकोवा ने रजत पदक हासिल किया। पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में चीन के झांग जूमिंग ने 40 शॉट आठ श्रृंखला पदक मैच में 35 अंक हासिल कर स्वर्ण पदक जीता। ISSF world cup shooting championship में चीन ने आठ स्वर्ण, दो रजत और दो कांस्य पदक सहित कुल बारह पदकों के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया। भारत एक स्वर्ण, एक रजत और पांच कांस्य कुल सात पदकों के साथ दूसरे और जर्मनी एक स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य पदक के साथ कुल तीन पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा। पहली वुमेन्स प्रीमियर लीग में मुंबई इंडियंस चैंपियन बन गया है। उसने कल फाइनल मैच में दिल्ली कैपिटल्स को सात विकेट से हराया। मुंबई के कप्तान हरमनप्रीत ने तीसरे विकेट के लिए नेट स्क्विवर ब्रंट के साथ बहत्तर रन जोड़कर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रीवा के सुंदरजा आम और मुरैना की गजक को जीआई टैग हासिल हो गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि इससे इन उत्पादों को विश्व पहचान मिली है। बैतूल में जीआरपी एसपी हितेश चौधरी ने रेल अधिकारियों, वेंडर्स, कुली और ठेकेदारों से चर्चा में कहा कि रेलवे में अपराध से संबंधित सूचना देने वाले को दस हजार रुपये इनाम दिया जाएगा। नर्मदापुरम जिले में रबी के बाद गर्मी की तीसरी फसल मूंग बोने की तैयारी है। इस बार मूंग की फसल का रकबा तीन हजार हेक्टेयर बढ़ने जा रहा है। खंडवा सांसद ज्ञानेश्वर पाटिल ने कल ग्राम बड़गांव में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के मन की बात कार्यक्रम को ग्रामीणों के साथ टीवी स्क्रीन पर देखा और सुना। पांचवीं आठवीं पांचवीं से आठवीं कक्षाओं की परीक्षा के संचालन और विद्यार्थियों की उपस्थिति में सीहोर जिला प्रदेश में चौथे स्थान पर रहा है। मंडला जिले में रविवार को मौसम फिर बिगड़ा और बारिश के साथ कुछ क्षेत्रों में ओलावृष्टि की खबर है। गेहूं सहित दलहनी फसलों को नुकसान है। और जबलपुर में पुलिस ने साठ नशीले इंजेक्शन का कारोबार करते हुए एक महिला को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन उसका पति फरार है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज प्रदेश के लघु और मध्यम उद्यमियों के खाते में 400 करोड़ रुपए की अनुदान राशि अंतरित करेंगे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने मतदाता सूचियों में नए युवा मतदाताओं को जोड़े जाने पर जोर दिया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद की मंथन यात्रा आज से बावन जिलों के एक हजार विद्यार्थी शामिल होंगे। और विश्व महिला मुक्केबाजी में भारत के लिए निकहत जरीन और लवलीना ने दो स्वर्ण पदक और हासिल किए। वहीं भोपाल में वर्ल्ड शूटिंग संपन्न, स्विफ्ट कौर समरा ने कांस्य पदक हासिल किया। बुलेटिन में इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।